Hello everyone, this is Ehsan sir. तो आज हम लोग क्लास ट्वेल्थ के chemistry में नया टॉपिक पढ़ने वाले हैं सेकंड चैप्टर में solution. ओके, solubility. ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, लेकिन बहुत ईजी है। कब एग्जाम में ये तो नहीं पूछा जाएगा कि solubility क्या होता है, लेकिन इससे एक टॉपिक आएगा अभी henry's law, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होगा। ओके, तो हम लोग इस चैप्टर, इस लेसन में henry's law पढ़ेंगे। तो उसको समझने से पहले हम लोग को solubility समझना पड़ेगा, solubility क्या होता है। तो solubility को समझने के लिए बहुत ईजी समझ में आपको आ जाएगा। मैं एक एग्जांपल से इसको समझाता हूँ, ठीक है। देखिए आप लोग इधर देखो, आप लोग अच्छा से, जैसे कि आ, मेरे पास एक कंटेनर है, इस कंटेनर में मैं पानी रखा हुआ हूँ, एक लीटर पानी मान लो रखा हुआ हूँ, ठीक है। अच्छा समझो इसको। और एक लीटर पानी रखा हुआ मैंने। अब इसमें मैं क्या कर रहा हूँ कि पहले हंड्रेड हंड्रेड ग्राम मैंने नमक चीनी डाला, चीनी डाल लेते हो, ठीक है, चीनी शुगर, चलो हंड्रेड ग्राम डाला, पहले पहले डाला हंड्रेड ग्राम, फिर पचास ग्राम और बढ़ाया, डेढ़ सौ ग्राम किया, तो देखा डेढ़ पचास ग्राम और घुल गया, यानी डेढ़ सौ ग्राम घुल गया। फिर एक बार मैंने दो सौ ग्राम डाल दिया, पचास ग्राम और डाल दिया, तो दो सौ ग्राम भी घुल गया, यानी दो सौ ग्राम घुल रहा है। लेकिन जैसे ही मैंने और पचास ग्राम डाला तो नहीं घुल रहा है। मान लो मैंने ऐसा होगा ना कि आप घुलते जा रहे हो, चीनी घुलते जा रहे हो, घुलते जा रहे हो, घुलते जा रहे हो, तो अढ़ाई सौ ग्राम कर दिया, तीन सौ ग्राम कर दिया, चार सौ ग्राम कर दिया, सर चार सौ ग्राम कर दिया, तो चार सौ ग्राम घुल गया, सर चार सौ ग्राम घुल गया, पाँच सौ ग्राम भी घुल गया। लेकिन एक टाइम ऐसा आएगा जब चीनी घुलना बंद हो जाएगा। तो मान लो कि वो लिमिट जो है, लिमिट पाँच सौ ग्राम का है, पाँच सौ ग्राम चीनी इसमें एक लीटर पानी में मान लो घोल सकते हो, थोड़ा देर के लिए सोच लो, ओके। तो ये पाँच सौ ग्राम मैक्सिमम अमाउंट है। अब पाँच सौ ग्राम के बाद अब जैसे ही एक्स्ट्रा चीनी डालोगे आप, तो वो चीनी घुलेगा नहीं, बल्कि वो नीचे जमा हो जाएगा, पेंदी में जमा हो जाएगा। तो हर solution की एक कैपेसिटी है कि उसके अंदर सॉल्यूट का अमाउंट आप मैक्सिमम कितना घोल सकते हो, उसी को बोलते हैं solubility, ठीक है। जैसे मैंने अभी एग्जांपल दिया अभी आपको कि एक लीटर पानी में मैं अभी मान लो कि पाँच सौ ग्राम में मैंने बोला कि चीनी घुल सकता है, पाँच सौ ग्राम, ठीक है। तो इस पाँच सौ ग्राम को solubility बोलेंगे। तो solubility क्या है कि solubility वो मैक्सिमम अमाउंट है सॉल्यूट का जिसको solution में घोला जा सकता है। हाँ, उससे ज़्यादा अगर solution डालोगे, उससे ज़्यादा सॉल्यूट डालोगे तो solution में वो नहीं घुलेगा, ओके, वो डिजॉल्व नहीं होगा। पॉइंट समझ आ रहा है? तो भाई मैंने डेफिनेशन लिखा, देखिए यहाँ पर, the maximum amount of solute which can be dissolve in a given solvent at given temperature and pressure. Temperature और प्रेशर कांस्टेंट होना चाहिए, ठीक है। जब कांस्टेंट रहेगा तो ये solubility का डेफिनेशन बन जाएगा, ठीक है। तो maximum amount of solute which can be dissolve in a given solvent at given temperature and given pressure, ठीक है। समझ में आ गया ये क्या होता है solubility. तो अब याद ना, solubility वो पॉइंट है जो कि मैक्सिमम है, सॉल्यूट का अमाउंट है, लेकिन याद ना सॉल्यूट के अमाउंट को ही हम लोग बोलते हैं solubility. ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। सॉल्यूट के अमाउंट जैसे हम लोगों ने पिछले लेसन में कंसंट्रेशन टर्म पर पढ़ा था, ओके, सो मोल फ्रैक्शन, उसके बाद मोलारिटी, मोलालिटी, तो ये सब टर्म भी solubility है एक तरह का। आप solubility के टर्म के बदले में आप मोल फ्रैक्शन यूज़ कर सकते हो, मोलारिटी यूज़ कर सकते हो, मोलालिटी यूज़ कर सकते हो, ओके। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो कंसंट्रेशन ही है एक तरह का solubility. तो solubility क्या है? Maximum amount of solute, okay, ये याद आना है, मैक्सिमम अमाउंट ऑफ सॉल्यूट। तो maximum amount of solute which can be dissolve in a given solvent at given temperature and pressure, okay. चलो मान लो कि एग्जांपल से इसको बढ़िया समझते हैं तो क्लियर क्लैरिटी ज़्यादा मिलेगा आपको। देखो जैसे मान लो मैंने यहाँ पर देखो तीन, तीन डब्बा बना रखा है, तीन कंटेनर, एक कंटेनर ये, एक कंटेनर, एक कंटेनर ये, ठीक है। मान लो कि मैंने एक एक लीटर सौ सौ एम एल पानी लिया, इसमें, इसमें हंड्रेड एम एल इसमें भी वाटर है, इसमें भी हंड्रेड एम एल वाटर है, इसमें भी हंड्रेड एम एल वाटर है। एक solution मैंने बनाया, एग्जाम्पल से ज़्यादा क्लियर मिलेगा आपको, एग्जाम्पल से ज़्यादा क्लियर होगा कंसेप्ट। ओके, तो देखो कि मान लेता हूँ मैं कि टेम्परेचर, रूम टेम्परेचर पर मैं ये एक्सपेरिमेंट कर रहा हूँ, टेम्परेचर चेंज नहीं करना है, मैंने पहले बता रखा है, टेम्परेचर पर फर्क डिपेंड करता है ये solubility. Solubility किस किस बात पर डिपेंड करता है, तभी आने वाले टॉपिक में हम लोग पढ़ेंगे, इसी लेसन में आगे पढ़ेंगे। पहले हम लोग solubility से रिलेटेड कुछ टर्म समझ लेते हैं, ठीक है। कि solubility में क्या होता है, जैसे मान लो temperature 25 degree Celsius, room temperature है जनरली, ओके, तो हम लोग मान लेते हैं कि रूम टेम्परेचर पर एक सौ एम एल वाटर में हम लोग सौ तीस ग्राम ही नमक घोल सकते हैं, मैक्सिमम मैक्सिमम 30 ग्राम नमक ही घोल सकते हैं, maximum 30 gram N A C L dissolve in a hundred M L water. ये मान के चल रहे हैं, कोई ज़रूरी नहीं है, ये मैं आपको ईजी तरीके से समझाने के लिए ये डेटा ले रहा हूँ। This data may, may, may not be true, okay, तो ये सही, सही हो भी सकता है, नहीं हो सकता है। मैं ये कह रहा हूँ कि 30 ग्राम एन ए सी एल मान लेते हैं कि हंड्रेड एम एल वाटर में घोला जा सकता है इस टेम्परेचर पे, एग्जाम्पल फॉर एग्जाम्पल मैंने आपको समझाने के लिए लिया, तो solubility उसकी 30 ग्राम हो गई। सिंपल बात है, जितना मैक्सिमम आप घोल सकते हो उसी को तो solubility बोलते हैं। तो सॉल्यूट, सॉल्यूट 30 ग्राम इसमें घोला जा सकता है, मैं ये बोल रहा हूँ घोला जा सकता है, उसमें सॉल्यूट, सॉल्यूट कितना डाला गया है ये हमको नहीं पता है। मान लो कि मैंने एक, एक वाला ये कंटेनर लिया, इस कंटेनर में मैंने 25 ग्राम ही सॉल्यूट डाला, नमक कितना डाला, 25 ग्राम ही डाला, जबकि इसका कब इसमें, इसमें कितना नमक घुल सकता है, 30 ग्राम घुल सकता है, लेकिन है कितना इसमें 25 ग्राम ही है, जितना घुल सकता है उससे कम है, जितना घुल सकता है उससे कम है, यानी कि इसमें कुछ और, और घोला जा सकता है। इसमें देखो, इसमें कितना है, इसमें 30 ग्राम एन ए सी एल है, तो 30 ग्राम जितनी solubility है उतना ही इसमें सॉल्यूट का अमाउंट है, यानी कि बराबर बराबर है, ओके। और इसमें देखो जितना solubility है उससे ज़्यादा घुला हुआ है, इसमें जितना solubility है उतना ही घुला हुआ है, इस डाला गया है, इसमें जितनी solubility है उससे ज़्यादा डाला गया है, ओके, 35 ग्राम है। तो सिंपल सा बात है, ये solubility से इसमें कम अमाउंट है, इसमें solubility के बराबर अमाउंट है, इसमें solubility से ज़्यादा अमाउंट है। तो जिस solution में, जिस solution में solubility से कम अमाउंट सॉल्यूट का घुला हुआ हो तो उसको बोलते हैं अनसैचुरेटेड solution, और जिसमें बराबर घुला हुआ हो, सो अमाउंट ऑफ सॉल्यूट और solubility बराबर हो तो उसको बोलते हैं सैचुरेटेड solution. ओके, ये टर्म में बच्चों को दिक्कत होता है। देखो, और जिसमें ज़्यादा घुला हुआ हो, जितनी solubility है उससे ज़्यादा अमाउंट घुला हुआ सॉल्यूट, सॉल्यूट का, तो उसको बोलते हैं सुपर सैचुरेटेड। समझ आ रहा है आप लोगों को? I hope you understand. Okay, तो अगर solubility से कम घुला हुआ है तो अनसैचुरेटेड, solubility के बराबर घुला हुआ है तो सैचुरेटेड, और solubility से ज़्यादा डाला गया है तो उसको बोलेंगे सुपर सैचुरेटेड। ओके, पॉइंट समझ आया? अब एक समझो अच्छा से, हिंदी में बोलते हैं इसको अनसैचुरेटेड को असंतृप्त, इसको बोलते हैं संतृप्त, इसको बोलते हैं अति संतृप्त, सुपर सैचुरेटेड। ओके, हिंदी वाले बच्चों को भी मैंने बता दिया। चलो आप ध्यान देना अच्छा से, इंपॉर्टेंट समझो।
तो ये चीज़ समझ में आया कि solution कितने टाइप का होता है, super saturated, saturated, unsaturated. Okay चलो अब एक चीज़ समझो, मैंने यहाँ लिख दिया है, मैंने क्या बोला कि इसमें सॉल्यूट का अमाउंट solubility से कम होगा, अनसेचुरेटेड में सॉल्यूट का अमाउंट solubility से कम, तो मैंने यह लिख रखा है सॉल्यूट का अमाउंट solubility से कम होगा तो ये, ये सैचुरेटेड अनसेचुरेटेड का केस लाइन है। ओके चलो, और ये हो गया कि अगर इक्वल घुला हुआ है, amount of solute is equal to solubility, तो उसको बोलेंगे सैचुरेटेड solution. अगर ज़्यादा घुला हुआ है, अमाउंट ऑफ सॉल्यूट ज़्यादा है, रख डाला गया, घुला हुआ नहीं, ज़्यादा ज़्यादा डाला गया है, ओके थर्टी ग्राम उसका कैपेसिटी था, लेकिन वो थर्टी फाइव डाल दिया मैंने, तो पाँच नहीं घुलेगा, पाँच उसके नीचे रहेगा। ओके तो ज़्यादा घुला, ज़्यादा डाला गया है, उसके solubility से ज़्यादा अमाउंट सॉल्यूट का है उसमें प्रेजेंट है, तो उसको बोलेंगे सुपर सैचुरेटेड। क्या बोलेंगे? सुपर सैचुरेटेड solution, ठीक है। अब एक चीज़ समझो, सैचुरेटेड solution में क्या होता है कि जितना solubility है उतना ही अमाउंट ऑफ सॉल्यूट है, तो इसका मतलब है कि इसमें और ज़्यादा सॉल्यूट नहीं घोला जा सकता है। Okay, no more solute can dissolve, okay in this case. इसमें क्या है कि कुछ सॉल्यूट का अमाउंट और भी घोल सकते हो, क्योंकि अभी थर्टी ग्राम इसकी कैपेसिटी है, पच्चीस से डालें आप, लेकिन इसमें तो एक्स्ट्रा आप डाल दियो तो पाँच तो नहीं घुलेगा, पाँच से जब वो पिंदी में जमा हो जाएगा, सेटल डाउन हो, सेटल डाउन हो जाएगा। तो अब एक चीज़ समझो अच्छा से आप लोग, ठीक है। जैसे मान लो कि मैंने इस कंटेनर में नमक को डाला पानी के अंदर, पानी के अंदर नमक को डाला पानी में, ओके, तो पानी के अंदर जब डालेंगे हम लोग तो नमक घुलना शुरू हो जाएगा, तो पूरा ये अचानक नहीं कि पूरा घुल जाता है, हाँ स्टार्टिंग में तेज़ी से घुलता है, तो घुलने का मतलब क्या हुआ कि नमक दिख, दिखना बंद हो जाएगा मान लो, ठीक है। तो क्या होता है कि पानी में नमक का घुलना उसको बोलते हैं डिजोल्यूशंस। क्या बोलते हैं? डिजोल्यूशन। मैंने लिख रखा है यहाँ पर देखो डिजोल्यूशन, यहाँ, यहाँ, यहाँ देखो आप लोग डिजोल्यूशन। तो कोई भी सॉल्यूट का सॉल्वेंट में घुलना, घुलना, ओके, उसको बोलते हैं डिजोल्यूशन। और कभी-कभी पेंदी में नीचे जमा हो जाता है, देखते हो ज़्यादा नमक डाल दो तो पेंदी में जमा हो जाता है, तो उसको बोलते हैं क्रिस्टलाइजेशन। समझे आप लोग को? ये पानी में घुलने को बोलते हैं डिजोल्यूशंस, और नीचे घुलने को जो जमा हो जाता है पेंदी में बैठ जाता है, सेटल डाउन होता है, उसको बोलते हैं क्रिस्टलाइजेशन, ठीक है। तो क्रिस्टलाइजेशन, तो अब देखो क्या होता है, जब भी आप किसी सॉल्यूट को सॉल्वेंट में डालोगे तो उसमें डिजोल्यूशंस भी होगा, घुलेगा भी और क्रिस्टलाइजेशन भी होगा, एक साथ दोनों होगा। देखो पहले, लेकिन ये चीज़ समझना बहुत ज़रूरी है कि जैसे मान लो मैंने स्टार्टिंग में नमक डाला तो क्या होगा, जैसे मान लो पा-, पाँच मॉलिक्यूल नमक का आया, पाँच मॉलिक्यूल, तो पाँच मॉलिक्यूल मान लो पाँच मॉलिक्यूल आया, चार मॉलिक्यूल जाएगा वो आपको घुलने के लिए, चार मॉलिक्यूल घुल जाएगा, घुलने का मतलब डिजोल्यूशन हो गया, घुल गया, गायब हो गया। और एक मॉलिक्यूल क्या होगा उसका, क्रिस्टलाइज होगा। क्रिस्टलाइज का मतलब क्या होता है, क्रिस्टलाइज का मतलब होता है कि वो पेंदी में जमा हो गया, ओके, पेंदी में सेटल डाउन हो गया, तो क्रिस्टलाइजेशन यानी ये अनडिजॉल्व है, अनडिजॉल्व है, वो डिजॉल्व नहीं हुआ है। और जो डिजोल्यूशन का मतलब हुआ कि वो डिजॉल्व हो गया। पॉइंट क्लियर हो गया।
तो क्रिस्टलाइजेशन का मतलब होता है कि अनडिजॉल्व है, वो घुला नहीं है, और डिसोल्यूशन का मतलब हो गया डिजॉल्व हो गया। ओके, दोनों का मतलब समझ में आ गया आप लोगों को। तो क्या होता है कि स्टार्टिंग में जब अनसेचुरेटेड solution है तो अनसेचुरेटेड के केस में क्या होता है, ज़्यादा डिसोल्यूशन होता है, ज़्यादा डिसॉल्व होता है और कम क्रिस्टलाइजेशन होता है, क्रिस्टलाइज होता है। क्रिस्टलाइज का मतलब होता है, क्रिस्टलाइज का मतलब होता है कि वो पानी में नहीं घुल रहा है, मानी कि वो सॉल्वेंट में नहीं घुल रहा है, अनडिजॉल्व है। ओके, तो अनसेचुरेटेड solution में ज़्यादा घुलता है और कम नहीं घुलता है, यानी कि डिसोल्यूशन का रेट ज़्यादा होता है क्रिस्टलाइजेशन के रेट से। ठीक है, पहला पॉइंट। और इसमें क्या है, इसमें इसमें जितना जित-, देखो चार घुलने के लिए जा रहा है, ऊपर जो एरो दिया हुआ है मैंने इसका मतलब समझाया है कि चार डिसोल्यूशन हो रहा है और चार क्रिस्टलाइजेशन हो रहा है, यानी दोनों का रेट सेम है। डिसोल्यूशन का रेट और क्रिस्टलाइजेशन का रेट सेम है, समझे बात को। डिसोल्यूशन का मतलब फिर से बताऊँ, घुलना, और क्रिस्टलाइजेशन का मतलब हुआ नहीं घुलना, यानी पेंदी में जमा हो जाना, सेटल डाउन होना नीचे। ठीक है, तो इसमें दोनों रेट सेम है। और इसमें किसका रेट ज़्यादा है, डिसोल्यूशन का रेट ज़्यादा है, क्रिस्टलाइजेशन का रेट कम है। और इसमें देखो, इसमें क्या होगा कि डिजोल्यू, अब जो अन सुपर सैचुरेटेड solution है उसमें क्या होगा कि कम घुलेगा और ज़्यादा पेंदी में बैठेगा। ओके, तो इसको बोलते हैं सुपर सैचुरेटेड solution. तो देखो इसमें यहाँ पर मैंने लिख रखा है, देखो यहाँ पर rate of dissolutions okay is greater than, गलती हो गया, आप लोग सही कर लेना, लेस देन लिखा हुआ है। ओके, सही कर लेना। ओके, चलो थोड़ा सा मैं बढ़ा करके आपको दिखाता हूँ यहाँ पे। ओके, देखो यहाँ पे कैपिटल साइन होगा, कैपिटल आप लोग कर लेना, सॉरी कैपिटल करें ग्रेटर देन, ठीक है, ग्रेटर देन का साइन दे देना, यानी कि डिसोल्यूशन ज़्यादा ना हो रहा है, इसको बोलते हैं डिसोल्यूशन। मैं ऊपर, ऊपर दे दिया मैंने एरो, एरो मतलब घुलने के लिए जा रहा है, वो डिजोल्व हो रहा है, और ये अनडिजॉल्व है। डिजोल्व अनडिजॉल्व समझा है, डिजोल्व वाले को बोलेंगे, डिजोल्व होने को बोलेंगे डिसोल्यूशंस, और जो अनडिजॉल्व है, जो पेंदी में बैठ जा रहा है उसको बोलते हैं क्रिस्टलाइजेशन। एक साथ दोनों काम होता है, दोनों होता है। ओके, ये याद रखना बात हो, स्टार्टिंग में ये ज़्यादा होता है, ये कम होता है। ओके, जब ये सच अनसेचुरेटेड होगा तो, ठीक है। चलो तो देखो rate of dissolution is greater than, greater than का साइन दे देना आप लोग। Okay, rate of crystallization, okay, तो इसको बोलते हैं सैचुरेटेड अनसेचुरेटेड solution. Unsaturated solution में ये होगा। अब ये इंपॉर्टेंट है, ये, ये इंपॉर्टेंट है, ये, ये सैचुरेटेड वाला में, सैचुरेटेड में जितना जा रहा है डिसोल्यूशन होने के लिए उतना ही क्रिस्टलाइजेशन हो रहा है। माने धीरे धीरे क्या होगा, स्टार्ट शुरू में आप जब डालोगे सॉलिड को तो स्टार्टिंग में तो आपका डिसोल्यूशन ज़्यादा होगा, घुलेगा ज़्यादा, और पेंदी में जमा होगा कम। पेंदी में जमा होने का मतलब समझिए यानी कि सेटल डाउन कम होगा, अनडिजॉल्व अमाउंट कम रहेगा। धीरे धीरे क्या होगा, वो धीरे धीरे बढ़ता जाएगा, अनडिजॉल्व अमाउंट धीरे धीरे बढ़ता जाएगा, और ये किस, ये जो है आपका, जो डिसोल्यूशन से वो घटता जाएगा, करते करते दोनों का होगा बराबर हो जाएगा। तो देखो चार हो गया, ये चार ये हो गया, चार डिसोल्यू डिसोल्यूशन हो रहा है, चार क्रिस्टलाइजेशन हो रहा है, तो दोनों का रेट सेम हो गया। डिसोल्यूशन का रेट और क्रिस्टलाइजेशन का रेट सेम है, तो इसको बोलते हैं हम लोग क्या चीज़, हम लोग इसको बोलते हैं सैचुरेटेड solution. तो सैचुरेटेड solution में याद रखना है कि जितनी solubility होती है उतना ही अमाउंट सॉल्यूट का घुला होता है, एक तो बात यह है, और दूसरा बात है कि डिसोल्यूशन का रेट और क्रिस्टलाइजेशन का रेट सेम होता है, इसलिए इसको बोलते हैं इक्विलिब्रियम में आ गया। ये क्या चीज़ में आ गया, इक्विलिब्रियम में। इक्विलिब्रियम का मतलब इक्वल, ओके, क्रिस्टलाइजेशन का रेट और डी, इसका डिसोल्यूशन का रेट सेम हो गया, ठीक है, तो इसको बोलते हैं equilibrium. Equilibrium dynamic equilibrium, dynamic, dynamic equilibrium मतलब, मतलब क्या हुआ, डायनेमिक का मतलब होता है जो मूव कर रहा है, ओके, डायनेमिक है, मोशन में है, ठीक है, तो वो अंदर में वो मोशन में रहेगा, मूव करते रहेगा, पता नहीं चलेगा हमें, ठीक है। तो इक्विलिब्रियम तो स्टेब्लिश हो गया, इसको बोलते हैं इक्विलिब्रियम तो आ गया, इक्विलिब्रियम मतलब equal, rate of crystallization, rate of dissolution is equal to rate of crystallization, okay, इसको बोलेंगे डायनामिक इक्विलिब्रियम, समझे, रेट इक्वल हो गया तो इक्विलिब्रियम रेट इक्वल हो गया इसलिए। और यहाँ पे क्या हो गया, सुपर, सुपर सैचुरेटेड में क्या हो जाएगा, ध्यान दो, इसमें कम जाएगा डिसोल्यूशन होगा और ज़्यादा क्रिस्टलाइजेशन होगा, क्रिस्टलाइजेशन का रेट ज़्यादा होता है, तो मैंने यहाँ लिख दिया था, यहाँ पर लेस देन का साइन देना, ओके, यहाँ पे रेट दो, ये जो डिटो मैंने मारा है, तो रेट ये तीन का मतलब हुआ rate of dissolution is less than rate of crystallization, ठीक है, पर यहाँ पर ग्रेटर देन का साइन है, यहाँ पर लेस देन का साइन, ठीक है, बाकी सब सही है, समझ आया बात को। तो ये चीज़ है, तो ये उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को ये तीनों टर्म अच्छा समझ में आ गया होगा, अनसैचुरेटेड, सैचुरेटेड और सुपर सैचुरेटेड। अनसैचुरेटेड क्या होगा, सॉल्यूट का अमाउंट solubility से कम घुला हुआ होगा, ओके, कल होगा, amount of solute is less than solubility, okay, तो unsaturated, amount of solute is equal to solubility, तो saturated, amount of solute is greater than its solubility, that is super saturated solution, okay. अब सब सैचुरेटेड solution इंपॉर्टेंट है, इसमें क्रिस्टलाइजेशन का रेट और डिसोल्यूशन का रेट सेम होता है, इसमें डिसोल्यूशन का रेट ज़्यादा होता है, इसमें डिसोल्यूशन का रेट कम, कम होता है, ओके। ये पहला वाला ऊपर जो एरो मैंने दिखाया है वो डिसोल्यूशन है, ये डिसोल्यूशन है, ये क्रिस्टलाइजेशन है, ओके। डिसोल्यूशन का मतलब होता है डिसॉल्व होना, क्रिस्टलाइजेशन का मतलब होता है अनडिसॉल्व पार्ट, जो घुलता नहीं है पानी में, ठीक है, या कोई भी सॉल्वेंट में, ठीक है। तो ये तो मेरे हिसाब से क्लियर हो गया आप लोगों का। solubility में solubility क्या होता है, solubility के बेस पे तीन तरह का solution हम लोगों ने पढ़ा, unsaturated solution, saturated solution and super saturated solution, okay. Saturated solution में इक्विलिब्रियम एस्टेब्लिश हो जाता है, जितना क्रिस्टलाइजेशन होगा उतना ही डिसोल्यूशन होगा, ओके। चलो अब कौन कौन से फैक्टर हैं जिस पे solubility डिपेंड करता है, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, बहुत इंपॉर्टेंट है, solubility किस पे डिपेंड करता है, ओके। अब बताओ सॉल्युबल मतलब क्या होता है, सॉल् घुल जाना। अब इंपॉर्टेंट चीज़ समझना, जो जितनी आसानी से घुल जाएगा उसकी solubility उतनी ज़्यादा होगी, सिंपल सा बात है। अब तो आप लोग बताओ, जैसे कि पानी में, पानी में अल्कोहल घुल जाता है तो solubility अच्छा सॉल्युबल है, ओके, पानी में पानी घुल जाता है। हम लोग को यहाँ पे दो टॉपिक पढ़ना है, वो हम लोग को लिक्विड का लिक्विड से solubility नहीं पढ़ना है, हम लोग को क्या पढ़ना है, लिक्विड चैप्टर मैंने बता रखा था जब भी मैंने इस चैप्टर को स्टार्ट किया था तो सेकंड लेसन में मैंने पढ़ाया था कि इस चैप्टर में हमारा जो हम लोग का जो सिलेबस है वो लिक्विड solution है। क्या है, लिक्विड solution. लिक्विड solution किसको कहते हैं सर? लिक्विड solution उसको कहते हैं जिसका सॉल्वेंट लिक्विड हो, ठीक है। तो लिक्विड solution में एक तो हो गया लिक्विड इन लिक्विड, एक हो गया सॉलिड इन लिक्विड, एक हो गया गैस इन लिक्विड। तो अभी हम लोग solubility जो पढ़ेंगे तो solubility में दो टॉपिक पढ़ेंगे। एक पढ़ेंगे solid in liquid, solid in liquid, okay, यानी लिक्विड solution में सॉल्वेंट तो लिक्विड है लेकिन सॉल्यूट सॉलिड होगा, ओके। एक पढ़ेंगे gas in liquid, gas in liquid, gas in liquid ये पढ़ेंगे। तो जो गैस इन लिक्विड है यही इंपॉर्टेंट है, इसमें हम लोग हेनरी लॉ पढ़ेंगे। हेनरी लॉ यही है गैस इन लिक्विड। तो लिक्विड इन लिक्विड नहीं पढ़ना हम लोग को, लिक्विड इन लिक्विड में जनरली वो सॉल्युबल होता है, टेंशन नहीं है, ओके, ठीक है। और जो सॉल्युबल नहीं होता है, जैसे ऑयल है, ऑयल नहीं घुलता है पानी में, तो वो अलग चीज़ है। लेकिन हम लोग का जो पढ़ना अभी हम लोग को वो पढ़ना है solid in liquid and gas in liquid, दो गैस इन लिक्विड में हेनरी लॉ आएगा, ठीक है। अब कौन कौन से फैक्टर है जिसमें solubility डिपेंड करता है, तो ये सब एग्जाम में, बोर्ड एग्जाम में दोनों में आ सकता है। एक तो nature of solute and solvent. Sir nature का मतलब क्या हुआ सर, ये अरे सोचो कोई चीज़ ज़्यादा घुलता है कोई कम घुलता है। देखो जानते तुम कि ऑक्सीजन गैस जो है वो वाटर में कम घुलता है, ओके, वाटर में ऑक्सीजन गैस कम घुलता है, लेकिन उसी ऑक्सीजन में आप हाइड्रो ये डाल दो, हाइड्रोक्लोरिक गैस डाल दो तो घुल जाएगा आसानी से, ठीक है। तो नेचर पर डिपेंड करता है, कुछ ज़्यादा घुलता है, कुछ सब्सटेंस ज़्यादा घुलता है, कुछ सब्सटेंस कम घुलता है, ओके, इसलिए वो नेचर पर डिपेंड करता है, हर सब्सटेंस का अलग अलग solubility होगा, ठीक है। तो nature of solute and solvent पर डिपेंड करेगा। क्लियर हो गया अच्छा से। चलो दूसरा देखो टेम्परेचर पर डिपेंड करेगा। आप टेम्परेचर पर कैसे डिपेंड करेगा बताऊंगा, ओके। टेम्परेचर के साथ solubility घट भी सकती है बढ़ भी सकती है। आपको सर कैसे घटेगा कब बढ़ेगा, तो वो दोनों डिपेंड करता है, मैं बता रहा हूँ आप लोगों को, ओके। टेम्परेचर के साथ जैसे मान लो आपको मैंने बताया कि liquid in liquid in sorry solid in liquid की बात कर रहा हूँ मैं, सॉलिड इन लिक्विड मैंने बताया ना कि अभी हम लोग पढ़ने वाले हैं solid in liquid solution, okay. तो सॉलिड इन लिक्विड के लिए क्या होगा कि जब भी आप सॉलिड इन लिक्विड लिक्विड के केस में टेम्परेचर बढ़ाओगे, जब आप जैसे चीनी डालती हो पानी में, ओके, तो उसमें टेम्परेचर बढ़ाओगे तो उसकी solubility बढ़ जाएगी, ठीक है। यानी कि solubility टेम्परेचर जो है, टेम्परेचर पर किस तरह डिपेंड है, वो दो तरीके से डिपेंड है, समझना बात को, इसमें सॉलिड इन लिक्विड solution में, ठीक है, उसमें टेम्परेचर पर दो तरीके से डिपेंड हो सकता है वो। तो टेम्परेचर के साथ solubility बढ़ भी सकता है, टेम्परेचर के साथ solubility घट भी सकता है। मैंने टेम्परेचर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल भी हो सकता है, मैंने यहाँ लिख रखा है, देखो आप लोग यहाँ देखो अच्छा से, देखो मैंने यहाँ लिख रखा है लास्ट में, देखो अभी समझा देता हूँ, यही देख लो, यहाँ देखो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, सॉलिड इन लिक्विड लिखा हुआ है, सॉलिड इन लिक्विड solution, ध्यान देना आप लोग। तो solubility टेम्परेचर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा, ओके, जब जब डेल्टा एच पॉजिटिव होगा। डेल्टा एच पॉजिटिव का मतलब होता है एक्सोथर्मिक, सॉरी एंडोथर्मिक, माने जब हीट हम लोग को देना पड़ता है, हीट जब ऑब्जर्व होता है तो उसको बोलते हैं एंडोथर्मिक, तो डेल्टा एच पॉजिटिव होता है। ये सबको डिटेल्स मतलब डेल्टा एच पॉजिटिव है। जब भी डेल्टा एच पॉजिटिव लिखा हो समझना है एंडोथर्मिक है। एंडोथर्मिक का प्रोसेस का मतलब होता है जिसमें हीट देना पड़े, हीट एब्जॉर्ब हो, उसको बोलते हैं एंडोथर्मिक, ठीक है। और एक होता है एक्सोथर्मिक, एंडो मतलब होता है, देखो एंडो मतलब एन, एन मतलब एंटर, एंटर करना और देना, एक्सो मतलब एग्जिट, एग्जिट मतलब बाहर निकालना, ठीक है। तो जब एग्ज, जब आपको देना पड़े एनर्जी, जब एब्जॉर्ब हो तो उसको बोलते हैं एंडोथर्मिक, ओके। और जब एनर्जी जब आपका रिलीज हो, ओके, जब एनर्जी निकले, एग्जिट करे, तो उसको बोलते हैं एक्सोथर्मिक, ठीक है। तो क्या होता है कि सॉलिड इन लिक्विड में दो टेम्परेचर पर दो तरीके से डिपेंडेंट है। टेम्परेचर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल भी हो सकता है solubility, और टेम्परेचर के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल भी हो सकता है। अगर आप उसको एनर्जी दे रहे हो, यानी कि एनर्जी एब्जॉर्ब हो रहा है, तो उस, उस केस में solubility टेम्परेचर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा, ठीक है। अगर एनर्जी रिलीज हो रहा है तो उस केस में solubility टेम्परेचर के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगा। This is okay applicable for solid in liquid solution, okay, solution of the type solid in liquid. ये सॉलिड इन लिक्विड के लिए, जैसे नमक को पानी में डाल दिया तो उस केस में टेम्परेचर के इन्वर्स डायरेक्टली भी हो सकता है, इन्वर्सली भी हो सकता है, वो डिपेंड करता है कि हम टेम्परे एनर्जी रिलीज हो रहा है कि एब्जॉर्ब हो रहा है, ओके। और आ, इसके लिए ये तो दोनों केस समझ में आ गया। अब मैंने यहाँ लिख दिया, एक चीज़ समझना बहुत ज़रूरी है, ओके। आ, ये चीज़ समझा, डेल्टा एच का मतलब क्या हुआ, डेल्टा एच पॉजिटिव का मतलब हुआ ग्रेटर देन जीरो मतलब पॉजिटिव, ओके, यानी कि एंडोथर्मिक एनर्जी एब्जॉर्ब, लिख लो अगर कहीं पर दिक्कत है तो, ओके। डेल्टा एच नेगेटिव कहीं पर भी लिखा होगा तो समझना कि एनर्जी रिलीज हो रहा है, ओके, इसको बोलते हैं एक्सोथर्मिक, ओके। डेल्टा एच मतलब एंडोथर्मिक, डेल्टा एच पॉजिटिव का मतलब हुआ एंडोथर्मिक, और डेल्टा एच नेगेटिव का मतलब हुआ exothermic, okay. Energy absorb energy release, okay, लिख लो कहीं पर साइड में, ये सब अगर नहीं आता तो थर्मोडायनेमिक्स में ये सब पढ़ाया गया था, मैंने यहाँ लिख दिया लास्ट में, देखो लिख भी दिया, डेल्टा एच पॉजिटिव यानी एंडोथर्मिक और डेल्टा एच नेगेटिव यानी कि एक्सोथर्मिक, मैंने लिख दिया आप लोगों को समझने के लिए। कुछ भी इसमें इंपॉर्टेंट नहीं है, सब समझने वाला बात है। चलो, तो solubility किस किस बात पर डिपेंड करता है, तो solubility डिपेंड करता है temperature, nature of solute and solvent पर, टेम्परेचर पे मैंने बता दिया। अब टेम्परेचर पे एक और देख लो, ये तो अभी सर आपने बताया, मान लो मैंने अभी बताया आप लोगों को, सर ये तो बात समझ में आ गया कि ये, ये सॉलिड इन लिक्विड के लिए है। आप गैस इन लिक्विड के लिए बताइए, लिक्विड इन लिक्विड के लिए टेंशन नहीं लेना, लिक्विड इन लिक्विड में कोई फर्क नहीं पड़ता है ज़्यादातर, वो हमको पढ़ना भी हम लोग को सिलेबस में नहीं है हम लोग के, हमारे सिलेबस में क्या सॉलिड इन लिक्विड था, सॉलिड इन लिक्विड में solubility टेम्परेचर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल भी है और इन्वर्सली प्रोपोर्शनल भी है। अब बात करते हैं गैस इन लिक्विड के लिए, ये इंपॉर्टेंट है। देखो गैस इन लिक्विड के लिए, गैस इन लिक्विड लोगे, देखो for gas in liquid solution मैंने अलग से लिख दिया, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, हमेशा टेम्परेचर के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगा। जैसे मान लो गैस आप पानी में घोल रहे हो, अब गर्म करोगे तो गैस तो और भागेगा, भागेगा ना, तो टेम्परेचर जितना ज़्यादा करोगे सो पानी गैस को घोलना उतना मुश्किल होगा, ओके। टेम्परेचर बढ़ने से solubility घटती है, इसलिए solubility is inversely proportional to temperature, okay, in the case of gas in liquid solution, okay, this is very important, okay. समझ आ रहा है बात क्या बोल रहा हूँ मैं? देखो यहाँ इसलिए मैंने बताया आप लोगों को, हो सकता है कि आप लोगों को थोड़ा सा अजीब लगे ये बात कि देखो जैसे तो आप गैस को पानी में घोल रहे हो, ठीक है, अब पानी में गैस घुल रहा है तो अगर टेम्परेचर बढ़ाओगे तो पानी में ऑक्सीजन की अमाउंट घटती जाएगी, घटती जाएगी, ठीक है, क्योंकि वो गैस को एनर्जी मिलेगा, गैस को एनर्जी मिलेगा, गैस तो और वेपराइज करके भागेगा, गैस भागेगा, गैस तो ऐसे ही गैस के पास एनर्जी ज़्यादा होता है, ओके। तो solubility घट जाता है टेम्परेचर बढ़ाने से, जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ाओगे solubility घट जाएगा। लेकिन ये बात हमेशा लागू होगा गैस के लिए, गैस इन लिक्विड के लिए। लेकिन सॉलिड इन लिक्विड के केस में दो बात हो सकता है, दोनों हो सकता है। सॉलिड इन लिक्विड के लिए, इसलिए मैंने बताया इंपॉर्टेंट चीज़ यही है, बच्चा को वो याद रहता है लेकिन ये याद नहीं रहता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि सॉलिड इन लिक्विड के लिए टेम्परेचर के डायरेक्टली भी हो सकता है, इन्वर्सली भी हो सकता है, वो डिपेंड करता है कि वो एंडोथर्मिक है कि एक्सोथर्मिक है, ओके। लेकिन अगर गैस इन लिक्विड solution है, गैस इन लिक्विड solution, ये हमारा इंपॉर्टेंट है, ओके। तो solubility टेम्परेचर के हमेशा इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगा, हमेशा दिमाग में सोच लो, सेट कर लो। यानी कि टेम्परेचर के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल का मतलब क्या हुआ, ओके, कि टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो solubility घटेगा, टेम्परेचर घटाएंगे तो solubility बढ़ेगा। पॉइंट क्लियर? ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, क्लियर हो जाएगा। चलो अब, अब प्रेशर पे सर कैसे डिपेंड करता है, प्रेशर पे कैसे डिपेंड करता है, प्रेशर वाला बात तो देखो पहले solubility किस बार डिपेंड करता है, nature of solute and solvent पे, टेम्परेचर पे और प्रेशर पे। एग्जाम में दोनों में पूछेगा तो लिख लेना ये, वैसे इंपॉर्टेंट नहीं है ये, ठीक है। चलो अब इंपॉर्टेंट चलो, अब solubility, अब प्रेशर पे कैसे डिपेंड करेगा, आप सोचो पहले बात कर लेते हैं gas in gas in liquid solution के लिए, ओके, दोनों के लिए अलग करना पड़ेगा। तो आप सॉल्यूट बताओ, जैसे आप प्रेशर लगाओगे ऊपर से, जैसे कोई गैस है, आप पानी के ऊपर गैस गैस के ऊपर आप प्रेशर लगा रहे हो तो वो तो और घुलेगा ना उसमें, तो प्रेशर बढ़ाने से solubility बढ़ती है, प्रेशर बढ़ाने से solubility बढ़ती है। जैसे आप प्रेशर लगाओगे, ओके, तो गैस जा करके वाटर में या लिक्विड में मिलेगा और मिलेगा, तो जितना ज़्यादा प्रेशर लगाओगे उतना ज़्यादा सॉल्युबल हो, सॉल्युबल होगा वो गैस, ओके, सिंपल सा बात है। तो solubility प्रेशर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, solubility प्रेशर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, यही हम लोग हेनरी लॉ पढ़ेंगे अभी, ठीक है, हेनरी लॉ इसी से रिलेटेड। लेकिन किसके लिए, गैस एंड लिक्विड solution के लिए। जब गैस को लिक्विड में घोलना है तब ये बात लागू होगा, ठीक है। Solubility is inversely proportional to temperature, okay, gas and liquid solution के लिए, and solubility is directly proportional to pressure, okay. Pressure बढ़ाओगे solubility बढ़ेगा गैस के लिए। लेकिन यही बात अगर आ जाओ प्रेशर के केस में, प्रेशर केस में हम ले लेते हैं ये सॉलिड इन लिक्विड solution में, तो सॉलिड, सॉलिड जो है, सॉलिड और लिक्विड, प्रेशर का मतलब क्या हुआ, प्रेशर किसको कर सकते हो, प्रेशर मतलब क्या हुआ, दबाना, दबाने का मतलब क्या होता है, उसको दबा सकते हो ना आप जिसमें ज़्यादा वैकेंट प्लेस होगा, ज़्यादा खाली जगह होगा, ओके, जो कंप्रेसिबल होगा। तो गैस तो कंप्रेसिबल होता है, गैस को दबा सकते हो, तो गैस कंप्रेसिबल है, तो इसलिए कंप्रेसिबल होने की वजह से गैस इन लिक्विड solution में वो प्रेशर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल था उसकी solubility, ओके। लेकिन सॉलिड और लिक्विड जो है इन जनरल वो इनकम्प्रेसिबल होता है, सॉलिड को दबा नहीं सकते हो आप, लिक्विड को नहीं दबा सकते हो। तो solid and liquid both are almost incompressible, okay, तो वो इनकम्प्रेसिबल है, इसलिए उसको उस वो उसका सॉलिड इन लिक्विड solution पे प्रेशर का कोई फर्क नहीं पड़ता है, प्रेशर डिपेंड नहीं करता है। Solubility does not depend on pressure, माने प्रेशर कितना लगा दो सॉलिड इन लिक्विड solution पे, प्रेशर से कोई फर्क नहीं पड़ेगा उसके solubility को, पॉइंट समझ आया, उसके टेम्परेचर से फर्क पड़ेगा। पॉइंट समझ आया बात को, मैं क्या बोल रहा हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट बात मैं बता रहा हूँ मैं, तो ये बताओ पहले आप लोग अच्छा से।
कि solubility किस किस बात पर डिपेंड करता है, मेरे साथ एक बार रिपीट करो, रिपीट करो, चलो। Nature of solute and solvent, temperature, pressure, point clear. चलो अब गैस, ये मैंने बताया कि टेम्परेचर पर कैसे डिपेंड करता है सर, तो टेम्परेचर पर डिपेंड करता है। तो गैस एंड लिक्विड के लिए टेम्परेचर के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल, ये इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, ये इंपॉर्टेंट है। लेकिन अगर आप यही बात कर लो इसके साथ सॉलिड इन लिक्विड के लिए, सॉलिड इन लिक्विड के लिए तो सॉलिड solubility टेम्परेचर के डायरेक्टली भी हो सकता है, इन्वर्सली भी हो सकता है, वो डिपेंड करता है कि वो एंडो है कि एक्सो है। ओके चलो उसके बाद प्रेशर की बात कर लेते हैं। तो प्रेशर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है gas and liquid solution, gas and liquid solution के लिए, ठीक है। And solid in liquid solution के लिए में के लिए प्रेशर डिपेंड नहीं करता है, प्रेशर से कोई फर्क नहीं पड़ता है, प्रेशर बढ़ाओ घटाओ से कोई फर्क नहीं पड़ेगा solubility को, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये नोट कर लो आप लोग इसको, ये इंपॉर्टेंट है। एक एक पॉइंट मैंने नोट इसलिए अच्छा से मैंने लिख दिया है, स्टार वाला ये लिख लेना, ये लिख लेना अच्छा से, सब इंपॉर्टेंट है, काम पड़ेगा, ठीक है। तो गैस की लिक्विड जो solubility है वो टेम्परेचर के इन्वर्सली या प्रेशर के डायरेक्टली होता है, ये याद रखो, ठीक है। टेम्परेचर बढ़ाओगे solubility घटेगा गैस के लिए, और प्रेशर बढ़ाओगे solubility बढ़ेगा गैस के लिए, ठीक है। चलो तो इसका आप लोग नोट कर लो अच्छा से, स्क्रीनशॉट ले लो। ये टॉपिक खत्म हुआ, solubility क्लियर हो गया। अब चलो आते हैं हेनरी लॉ पे, ठीक है। This is very important Henry law, okay. आप लोग साथ दो तो मजा आ जाएगा। हेनरी लॉ बहुत इंपॉर्टेंट है, हेनरी लॉ। हेनरी लॉ को देखो अच्छा से, ओके। अब हेनरी लॉ है क्या, एकदम सिंपल है भाई, जो मैंने बताया आप लोग को। हेनरी लॉ में क्या कहता है हेनरी लॉ, ध्यान देना कि जितना गैस को आप प्रेशर लगाओगे, मैं प्रेशर जो बताया मैंने, किसके लिए हेनरी लॉ किसके लिए है, मैंने बताया कि जैसे देखो यहाँ देखो, ये कोई कंटेनर है, इस कंटेनर में पानी रखा हुआ है या कोई भी लिक्विड है, ऊपर से गैस को हम घोल रहे हैं, गैस, गैस है, ये गैस है, ऊपर से मैं इस पर प्रेशर लगा रहा हूँ, प्रेशर लगा रहा हूँ, तो जितना ज़्यादा प्रेशर लगा रहा हूँ उतना गैस इसमें घुलेगा, उतना ज़्यादा गैस घुलेगा, ओके। यानी ज़्यादा प्रेशर लगाएंगे ज़्यादा घुलेगा, यानी प्रेशर किसका प्रेशर, गैस का pressure directly proportional to solubility, है ना, solubility के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, समझे आप। अब solubility क्या होता है, अमाउंट ऑफ सॉल्यूट होता है, अमाउंट ऑफ सॉल्यूट यानी कि कंसंट्रेशन। अब ये कंसंट्रेशन जनरली जो है यहाँ पे हमारे जो सिलेबस में है वो हम लोग को लेना है क्या चीज़, मोल फ्रैक्शन। क्या लेना है, mole fraction of the gas, बात खत्म, यही है sir Henry law, okay. Pressure को हम लोग पार्शियल प्रेशर भी कहते हैं, पार्शियल प्रेशर भी बोल सकते हो। तो देखो डेफ, मैंने हेनरी लॉ का बहुत अच्छा से डेफिनेशन लिख दिया, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल बोला ना मैंने, गैस इन लिक्विड के लिए ये हेनरी लॉ है, गैस इन लिक्विड के लिए, ठीक है। The partial pressure of gas in liquids, okay, is directly proportional to the solubility, बात खत्म, ये डेफिनेशन है। मोल फ्रैक्शन में लिख सकते हो solubility के बदले में आप लोग, ठीक है। समझ में आ गया, बहुत ईजी है। व्हाट इज हेनरी लॉ? तो सिंपल सा बात है, गैस को तुम जब पानी में डालोगे या कोई सॉल्वेंट में डालोगे, कोई लिक्विड में डालोगे, प्रेशर ज़्यादा लगाओ, ऊपर से दबाओगे तो गैस उसमें ज़्यादा घुलेगा, सिंपल सा बात है। आप प्रेशर कम लगाओ तो कम घुलेगा, तो प्रेशर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो गया। तो the partial pressure, partial pressure of the okay gas Is directly proportional to the solubility. Solubility के बदले में आप मोल फ्रैक्शन भी बोल सकते हो, ठीक है। मैंने बोला कि solubility क्या होता है, amount of solute, amount of solute के बदले में आप मोल फ्रैक्शन भी यूज कर सकते हो, मोलैलिटी भी यूज सकते हो, मोलैलिटी भी यूज कर सकते हो, कोई भी कंसंट्रेशन टर्म यूज किया जा सकता है solubility के बदले में। The partial pressure of the gas is directly proportional to solubility. अब partial pressure of gas solubility को मैंने लिख दिया mole fraction of gas, mole fraction of gas, X मतलब mole fraction of gas, okay. अब इस प्रोपोर्शनलिटी के साइन को हटाएँगे तो एक कांस्टेंट जोड़ेंगे, कांस्टेंट के लिए के एच बोल दिया गया, के एच कांस्टेंट नाम दे दिया गया। के एच क्या है, हेनरी कांस्टेंट है, okay, this is the Henry law, okay sorry, okay चलो तो हेनरी लॉ, उसके बाद हेनरीज कांस्टेंट हो गया ये। अब ध्यान देना बहुत इंपॉर्टेंट, ये फार्मूला याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला है ये, क्लियर हो गया। तो हेनरी लॉ क्या हो गया समझ में आ गया। चलो रिपीट करो, मैं बहुत इंपॉर्टेंट है ये, याद करना हर हाल में, बोर्ड एग्जाम में आएगा ये, बहुत इंपॉर्टेंट है, हर हाल में याद कर लेना इसको, ठीक है। चलो रिपीट करो मेरे साथ, बोलो Henry's law, the partial pressure of gas in liquid, liquid बोलना जरूरी है क्योंकि solution कैसा है, लिक्विड, गैस की लिक्विड में, ओके, गैस की solubility लिक्विड solution में, लिक्विड solution की बात हो रही है, तो गैस एंड लिक्विड मैंने बताया अभी कि प्रेशर, प्रेशर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है गैस एंड लिक्विड में, ओके, solubility, तो प्रेशर बढ़ाओगे solubility बढ़ेगा। तो the partial pressure of the gas and liquid is directly proportional to the solubility. एक दो बार रिपीट करो, the partial pressure of gas in liquid is directly proportional to the solubility. दो तीन बार प्रैक्टिस करोगे, बोलोगे, याद हो जाएगा। अब मैंने यहाँ लिख दिया, ई लिखो एन लिखो चलेगा, ई लिख दोगे चलेगा, ये सब तीनों लिख देना, ज़्यादा क्लैरिटी मिलेगा। लेकिन यहाँ पार्शियल प्रेशर गैस का ही है, solubility किसकी है, solubility भी गैस का होगा, ओके। अब ये मोल फ्रैक्शन ले लिया गया है solubility के बदले में, ठीक है। चलो मोल फ्रैक्शन ही लेना है, आंसर में ये लिया। अब के एच हेनरी कांस्टेंट कहलाता है, हेनरी कांस्टेंट। अब क्या है ये देखो, अगर प्रेशर कांस्टेंट हो जाए, प्रेशर क्या हो जाए, कांस्टेंट, प्रेशर कांस्टेंट हो जाएगा तो जो, जो इन दोनों का के एच इंटू एक्स, ये दो, दो क्वांटिटी हो गया, दो क्वांटिटी का प्रोडक्ट गुणनफल कांस्टेंट हो गया। जब दो क्वांटिटी का प्रोडक्ट कांस्टेंट होता है तो वो दोनों एक दूसरे के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। मेरी बात को गौर से सुनना, अगर दो क्वांटिटी का प्रोडक्ट गुणनफल कांस्टेंट हो जाए तो उन दोनों, वो दोनों में क्या रिलेशन होगा, दोनों में इन्वर्सली रिलेशन होगा। तो इसका मतलब कि के एच एक्स के इन्वर्सली होगा, इन्वर्सली। तो मैंने लिखा P constant, the K H inversely proportional to X. X मतलब क्या हुआ, मोल फ्रैक्शन, मोल फ्रैक्शन मतलब solubility, मोल फ्रैक्शन मतलब solubility. मैंने भी लिखा K H is inversely proportional to one by X. अब one by X, okay, one by X को मैंने solubility बोल दिया, ओके। चलो, यानी क्या हुआ कि के एच का मान बढ़ेगा तो solubility का मान घटेगा। कहो सर ये जो कांस्टेंट है, कांस्टेंट का मान हम लोग जब भी केमिस्ट्री साइंस में, फिजिक्स हो या chemistry हो, उसमें जो कांस्टेंट आता है ना, कांस्टेंट, प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट, प्रोपोर्शनलिटी का कांस्टेंट जनरली जो है वो प्रैक्टिकली डिटरमाइन किया जाता है, प्रैक्टिकली, ओके, प्रैक्टिकली एक्सपेरिमेंटल वैल्यू है वो, एक्सपेरिमेंट, एक्सपेरिमेंट के थ्रू फाइंड किया जाता है। सो डोंट वरी, उसके लिए चिंता नहीं करना, तुमको के एच का वैल्यू दिया रहेगा, कभी भी सवाल देगा तो के एच का वैल्यू तुमको प्रोवाइड कर देगा, ठीक है। सो डोंट वरी। अब सुनना अच्छा सा, के एच का वैल्यू जो है, जो K H is inversely proportional to solubility, मतलब क्या हुआ कि के एच का वैल्यू जिसका ज़्यादा होगा, जिस गैस का के एच का वैल्यू ज़्यादा होगा उसकी solubility कम होगी, ओके। आप सुनना अच्छा सर, इसका ऑक्सीजन गैस का के एच का वैल्यू कम होता है, ओके, ऑक्सीजन गैस का के एच का वैल्यू कम होता है, ध्यान देना। और नाइट्रोजन गैस का, इसका हीलियम गैस का के एच का वैल्यू ज़्यादा होता है, जो मैं बोल रहा हूँ सुनो अच्छा सर, ऑक्सीजन गैस का के एच का वैल्यू कम होता है, कितना होता है तुम एनसीईआरटी में देख लेना टेबल में, ठीक है। और हीलियम गैस का के एच का वैल्यू ज़्यादा होता है, तो solubility किसकी ज़्यादा है, इसकी ज़्यादा कि इसकी ज़्यादा, बताओ। तो जिसका के एच का वैल्यू कम होगा उसकी solubility ज़्यादा होगा, तो और जिसकी के एच की वैल्यू ज़्यादा होगी उसकी solubility कम होगी। तो हीलियम का के एच का वैल्यू ज़्यादा होता है, हीलियम का के एच का वैल्यू ज़्यादा होता है, ऑक्सीजन का के एच का वैल्यू कम होता है, तो इसका के एच का वैल्यू ज़्यादा तो इसकी solubility कम, इसकी solubility ज़्यादा। किसमें, वाटर की बात हो रही है, वाटर के लिए एग्जाम्पल मैं दे रहा हूँ। एनसीईआरटी में एक टेबल दिया हुआ होगा, टेबल को आप लोग देख लोगे, टेबल से आप लोग आइडिया ले लोगे, वैल्यू मत याद करना, कभी नहीं वैल्यू पूछेगा, लेकिन अंदर के एच का वैल्यू जिसकी ज़्यादा होती है उसका solubility कम होता है, जिसकी के एच का वैल्यू कम होती है उसकी solubility ज़्यादा होती है। पॉइंट क्लियर हो गया, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, ठीक है। अब बताओ solubility टेम्परेचर के मैंने बताया था टेम्परेचर बढ़ाओगे गैस के केस में, गैस के केस में, ओके, टेम्परेचर बढ़ाने से solubility घट जाता है। मैंने बताया temperature directly proportional to solubility, inversely proportional to solubility, यानी टेम्परेचर बढ़ाओगे solubility घटेगा। अब बताओ ध्यान देना, K H inversely proportional to solubility, temperature is inversely proportional to solubility. अब बताओ यानी टेम्परेचर के एच के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। सिंपल बात है कि टेम्परेचर जब solubility तुम सब जब के एच का वैल्यू ज़्यादा होगा तो solubility कम होगा, ओके। अब solubility कम है तो टेम्परेचर ज़्यादा होगा, क्योंकि टेम्परेचर से इन्वर्सली है, तो टेम्परेचर के डायरेक्टली हो गया K H into K H directly proportional to T, यानी के एच का वैल्यू टेम्परेचर के डायरेक्टली होगा, टेम्परेचर बढ़ाओगे के एच का वैल्यू बढ़ेगा, बात खत्म, ठीक है। पॉइंट समझ आ रहा है? तो एनसीईआरटी में जो टेबल दिया हुआ है उसमें टेम्परेचर के साथ दिया हुआ है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जिसके, जिसका, जिसका टेम्परेचर ज़्यादा होगा उसकी solubility कम होगी, पहली बात तो ये। जिसका के एच का मान ज़्यादा होगा उसका solubility कम होगी, बात खत्म। इतनी याद रखो, मैंने जो बोला कि टेम्परेचर ज़्यादा तो solubility कम, टेम्परेचर ज़्यादा तो के एच ज़्यादा, तो के एच ज़्यादा तो solubility कम, बात सेम, तीनों चीज़ सेम है, क्लियर हो गया। अब बताओ टेम्परेचर ज़्यादा होने से solubility कम जाता है। अब बताओ कोल्ड वाटर, कोल्ड वाटर ठंडा पानी, अब बताओ हम लोग जानते हैं कि पानी के अंदर ऑक्सीजन होता है, गैस मिला हुआ है, पानी के अंदर गैस मिला हुआ है ना जी, तब तो वहाँ मछली है, बहुत सारे एक्वेटिक एनिमल्स हैं, एक्वेटिक स्पीसीज है, जिसको हम लोग बोलते हैं जलीय प्राणी, प्राणी, जलीय प्राणी बोलो या जलीय जीव बोलो। तो एक्वेटिक एनिमल्स यानी एक्वेटिक स्पीसीज जो है वो पानी में रहता है, तो पानी में रहता है तो ऑक्सीजन लेता होगा ना, तो ऑक्सीजन पानी में घुला हुआ है कि नहीं है? हाँ घुला हुआ है सर। तो बताओ ठंडा पानी में ज़्यादा ऑक्सीजन घुला हुआ है कि गर्म पानी में ज़्यादा घुला हुआ है? तो मैंने बताया अभी कि जिसका टेम्परेचर ज़्यादा होगा उसकी solubility कम होगी। तो ठंडा पानी में टेम्परेचर कम हो गया तो solubility ज़्यादा होगी, और गर्म पानी का टेम्परेचर ज़्यादा होगा तो solubility कम होगी। तो बताओ ठंडा पानी में ऑक्सीजन ज़्यादा कि गर्म पानी में ऑक्सीजन ज़्यादा? ठंडा पानी में, ठीक है। तो कोल्ड पानी के जो solubility है वो ज़्यादा होता है वार्म वाटर से, वार्म वाटर यानी कि गुनगुना पानी, थोड़ा गर्म पानी, ठीक है, समझ आया। तो बताओ ज़्यादा उसको सहूलत या अच्छा से जो एक्वेटिक एनिमल्स हैं, जो जलीय जीव हैं, वो किस में रहते होंगे, कोल्ड वाटर में कि वार्म वाटर में?
बताओ जल्दी। सर कोल्ड वाटर में ज़्यादा रहते होंगे, क्योंकि कोल्ड वाटर में ऑक्सीजन ज़्यादा होता है। जिसमें ज़्यादा ऑक्सीजन होता है तो देखते हो ना गर्मी के मौसम में मछलियाँ ऊपर आकर के सांस लेना शुरू कर देती हैं, क्योंकि ऑक्सीजन की अमाउंट कम होती है उनको। ओके, तो गर्मियों में गर्म पानी में वो ऑक्सीजन कम घुलता है। ओके, क्योंकि टेम्परेचर के साथ solubility घट जाती है। पॉइंट समझ आया? बहुत सारी बात डिटेल्स में बता रहा हूँ। तो कोल्ड वाटर की solubility ज़्यादा होती है वार्म वाटर से, ठीक है, मैंने लिख दिया यहाँ पर। चलो ये इंपॉर्टेंट है, तो ये हेनरी लॉ को एक बार रिपीट कर लो, ये देख लेना। Henry law, partial pressure of the gas is directly proportional to the solubility. Solubility के बदले में आप चाहो तो मोल फ्रैक्शन लिख सकते हो। अब फार्मूला में तो ये हो गया, फार्मूला के एच हेनरी कांस्टेंट है, और हेनरी कांस्टेंट का वैल्यू एक्सपेरिमेंटली फाइंड किया जाता है। अब के एच का वैल्यू ज़्यादा होगा तो solubility कम होगा, बात खत्म। अब के एच का वैल्यू जो है टेम्परेचर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, ठीक है, टेम्परेचर बढ़ेगा तो solubility घटेगा। जो ठंडा वाटर पानी है, ठंडा पानी का ठंडा पानी का solubility ज़्यादा होता है, उसमें ज़्यादा ऑक्सीजन घुला होता है, इसलिए ठंडे पानी में जो एक्वेटिक एनिमल है ज़्यादा रहना पसंद करेगा, उसको ज़्यादा सहूलत होगा, ठीक है। चलो आते हैं हम नए टॉपिक पे, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, हेनरी लॉ का ही limitations है। हेनरी लॉ वहाँ पे एप्लीकेबल है जो मैंने बताया, प्रेशर के बारे में बताया था। हेनरी लॉ वहाँ पे एप्लीकेबल नहीं होगा जहाँ पर प्रेशर बहुत ज़्यादा होगा। ओके, बहुत ज़्यादा प्रेशर टू मतलब बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा प्रेशर होगा तो हेनरी लॉ एप्लीकेबल नहीं होगा। मैंने क्या बताया, प्रेशर जब लगाओगे, प्रेशर बढ़ाओगे तो तुम्हारा solubility बढ़ेगा। solubility बढ़ेगा कब, जब प्रेशर बढ़ेगा। लेकिन इतना ज़्यादा प्रेशर लगा दो कि solubility फिर चेंज ना करे, ऐसा भी नहीं, तो वहाँ पे हेनरी लॉ फेल हो जाएगा। तो कौन कौन limitations हैं, लिमिटेशन मतलब कि कहाँ कहाँ फेल होता है, इसकी डिमेरिट क्या है, डिमेरिट भी बोल, बोल सकते हो, ठीक है। तो limitation of the Henry law, pressure of gas is not too high, ज़्यादा प्रेशर नहीं होना चाहिए, नहीं होता है, ओके, जब बहुत ज़्यादा प्रेशर नहीं होना चाहिए। और टेम्परेचर हम लोग जानते हैं टेम्परेचर घटाएंगे तो solubility बढ़ेगा, ओके, तो टेम्परेचर भी बहुत कम नहीं होना चाहिए, माने इतना प्रेशर बढ़ाएंगे तो प्रेशर solubility बढ़ेगा, तो बहुत ज़्यादा प्रेशर नहीं बढ़ा सकते हैं। और टेम्परेचर घटाएंगे तो solubility बढ़ेगा, बहुत ज़्यादा टेम्परेचर कम नहीं करना है, बहुत कम टेम्परेचर नहीं करना है, इतना भी कम नहीं कर दो कि solubility डिस्टर्ब हो जाए। तो बहुत ज़्यादा प्रेशर नहीं होना चाहिए, बहुत कम टेम्परेचर नहीं होना चाहिए, ओके। और जो गैस लिया गया है वो गैस सॉल्वेंट से रिएक्शन नहीं करना चाहिए, ये याद रखना बात को, वो गैस सॉल्वेंट से रिएक्शन नहीं करना चाहिए, ठीक है। और दूसरा बात कि जो गैस है वो उसका डिसोसिएशन नहीं होना चाहिए, जैसे कि ऑक्सीजन गैस है, ऑक्सीजन गैस टूटता नहीं है, डिसोसिएशन में टूटना, ठीक है। आगे के नेक्स्ट लेसन में हम लोग पढ़ेंगे डिसोसिएशन और एसोसिएशन, इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक होगा वो, ठीक है, जहाँ पे हम लोग वेंट हॉफ फैक्टर पढ़ेंगे, ठीक है। चलो, तो डिसोसिएशन, डिसोसिएशन मतलब होता है टूटना। जैसे मान लो एच सी एल गैस है, एच सी एल को तुम पानी में डालोगे तो एच प्लस में टूट जाएगा और सी एल माइनस में टूट जाएगा, तो ये हो गया डिसोसिएशन, ओके। लेकिन जो गैस डिसोसिएशन होता है उसमें हेनरी लॉ अप्लीकेबल नहीं है। हेनरी लॉ किसके लिए अप्लीकेबल है, जैसे ऑक्सीजन गैस, नाइट्रोजन गैस, सब ये सब डिसोसिएशन, डिसोसिएशन नहीं होता है इन, इन लोग का, ठीक है। तो डिसोसिएट नहीं होता, इसलिए ये हेनरी लॉ इस पर लागू हो सकता है। तो जिसका, जिस गैस का हेनरी डिसोसिएशन होगा उस पर ये हेनरी लॉ अप्लीकेबल नहीं है। तो चलो, हेनरी लॉ की limitations एग्जाम में दो नंबर में आता है। Pressure of gas is not too high, temperature is not too low, okay, बहुत ज़्यादा प्रेशर नहीं होना चाहिए, बहुत कम टेम्परेचर नहीं होना चाहिए, गैस रिएक्ट, रिएक्ट नहीं करना चाहिए सॉल्वेंट से, गैस का डिसोसिएशन नहीं होना चाहिए, ओके, ये limitations है, ओके। चलो इंपॉर्टेंट यहाँ पर है एप्लीकेशन ऑफ हेनरी लॉ, सबसे इंपॉर्टेंट हेनरी लॉ इसी टॉपिक में सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक यही है आज के क्लास, आज के लेक्चर में, ठीक है। हेनरी लॉ का डेफिनेशन ये एग्जाम में पूछा गया है बोर्ड एग्जाम में। दूसरा limitations पूछ सकता है दोनों में, लेकिन limitations से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एप्लीकेशन, ये बहुत है, इसमें कंपटीशन में भी क्वेश्चन आया बहुत, ओके। अब हेनरी लॉ का इस्तेमाल कहाँ है, एप्लीकेशन क्या है इसका? तो हेनरी लॉ मैंने क्या बताया, प्रेशर बढ़ाएंगे तो solubility बढ़ेगा, प्रेशर बढ़ाने से, अ, वाटर में या लिक्विड में गैस घुल जाएगा, ओके। गैस के लिए रूल है ये, हेनरी लॉ में मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ, हेनरी लॉ अप्लीकेबल है गैस की बात करता है, gas in liquid, okay, gas in liquid की बात हो रही है, इसलिए मैंने बताया। तो प्रेशर बढ़ाओगे तो solubility बढ़ेगी, ओके, ये हेनरी लॉ है। चलो अब इसका ये एप्लीकेशन क्या है, यूज़ क्या है? तो हम लोग कार्बन देखो, तो हम लोग कोल्ड ड्रिंक पीते हैं, स्प्राइट पीते हैं, जानते हो स्प्राइट? स्प्राइट में क्या होता है, जैसे तुम स्प्राइट को हिला दो, ठंड निकालो फ्रिज से, हिला करके तो खोलते हो तो एकदम सैंपल की तरह निकलता नहीं निकलता है। तुम लोग मस्ती करते हो, कोई का किसी का अगर मान लो ये है बर्थडे है या कोई प्रोग्राम कुछ, अम, ओकेज़न है या कहीं बार मार्केट जाते हो पीते हो तो हिला खूब हिलाते हो आप किसी पे, तुम, अ, उसको छोड़ देते हो, अब वो गंदा हो जाता है, करते हो नहीं करते हो? अरे छोड़ देते छोड़ देते हो मस्ती करने के लिए, तो फड़फड़ा के निकलता है कि नहीं निकलता है अंदर से, एकदम फटाक से नहीं फेंक देता है वो, प्रेशर, प्रे-, हाई प्रेशर से निकलता है वो। क्यों निकलता है? ओके, क्योंकि उसके अंदर गैस घोला गया। कौन गैस घोला गया? जितने भी कोल्ड ड्रिंक का उसमें कौन गैस होता है? Carbon dioxide gas, C O two gas. और सी ओ टू गैस को उसके अंदर घोला गया है ज़बरदस्ती, और घोलने के लिए प्रेशर ज़्यादा लगाया गया है, तो ज़्यादा प्रेशर के थ्रू, ओके, ज़्यादा प्रेशर के थ्रू उस कार्बन डाइऑक्साइड गैस को उस कोल्ड ड्रिंक के अंदर, सॉफ्ट ड्रिंक के अंदर घोला गया है, ओके। तो इसको बोलते हैं कि solubility उसकी बढ़ाई गई है। तो यही है हेनरी लॉ का इस्तेमाल हुआ कि नहीं हुआ वहाँ पे, कि हेनरी लॉ क्या कहता है कि प्रेशर बढ़ाओगे तो solubility बढ़ेगा। तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस को सॉफ्ट ड्रिंक में घोलने से क्या होता है, कार्बन डाइऑक्साइड घोलने से, जो सॉफ्ट ड्रिंक का बनता है, सॉफ्ट ड्रिंक का टेस्ट बनता है, ओके। बहुत सारी चीज़ उसमें और, अम, ग्रेडियंट डाली जाती है, एटम डाला जाता है। तो मैं ये बता रहा हूँ कार्बन डाइऑक्साइड गैस को उसमें घोला जाता है तो हाई प्रेशर पे घोला जाता है। हाई प्रेशर क्यों? क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड को घोलना है तो ज़्यादा solubility तभी होगी जब प्रेशर ज़्यादा लगाओगे, ओके। तो हाई प्रेशर पे सॉफ्ट ड्रिंक में कार्बन डाइऑक्साइड गैस को घोला जाता है, समझ आया? जो गैस निकलता है, जो हम लोग हिलाते हैं वो शीशी बोतल को, बोतल के बाद जो हाई प्रेशर से निकलता है, वही प्रेशर, जितना प्रेशर हम लोगों ने पहले लगाया उसमें गैस को घोला था, वही प्रेशर से वो गैस निकलता है, ओके, समझ आया? तो to increase the solubility of C O two in soft drink, कितना अच्छा लिखा मैंने, okay. Application of Henry law में क्या है कि कार्बन डाइऑक्साइड गैस की solubility को बढ़ाने के लिए सॉफ्ट ड्रिंक में, सॉफ्ट ड्रिंक मैंने भाई Sprite, Coca Cola, Pepsi, okay, उसमें कार्बन डाइऑक्साइड गैस की solubility बढ़ाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, इस हेनरी लॉ का एप्लीकेशन इस्तेमाल करते हैं। हेनरी लॉ कहता है कि प्रेशर बढ़ाने से solubility बढ़ती है, तो प्रेशर बढ़ा देते हैं तो सर उसमें घुल जाता है जा करके, okay, carbon dioxide gas soft drink में घुल जाता है। समझ में आ गया? पहला तो यूज़ हो गया। दूसरा भाई जो अभी मैंने बताया एक्वेटिक स्पीसीज, जलीय जीव, जलीय प्राणी, जलीय जीव जो है कहाँ ठंडा पानी में रहना ज़्यादा पसंद करेगा कि गर्म पानी में? तो ठंडा पानी में। क्यों? ठंडा पानी की solubility क्या होती है? ज़्यादा होती है। ठंडा पानी का टेम्परेचर कम है तो उसकी solubility ज़्यादा होगी, तो solubility ज़्यादा होगी यानी कि उसमें ऑक्सीजन उसको ज़्यादा मिलेगा, ज़्यादा ऑक्सीजन मिलेगा तो उसको ज़्यादा सहूलत होगा जीने में, ओके, उसको सर्वाइव करने में आसानी होगी। एक्वेटिक स्पीसीज सर्वाइव, सर्वाइव मतलब माने कि वो जी, जी, जी सकता है, उसमें जीवित रह सकता है। Aquatic species survive better in cold water than warm water. Warm मतलब गुनगुना पानी, गर्म पानी, ओके, ज़्यादा गर्म नहीं लेकिन गर्म। चलो तो ये भी हो गया, ये भी हो गया। पहला इस्तेमाल क्या हो गया, to increase the solubility of C O two in soft drink. Soft drink यानी कि भाई Pepsi, Coca Cola, Sprite. Aquatic species survive better in cold water than warm water, okay, क्योंकि ठंडे पानी में solubility ज़्यादा होती है तो उसमें ज़्यादा ऑक्सीजन मिलेगा उसको। स्कूबा डाइवर्स, स्कूबा डाइवर क्या होता है, गोताखोर। गोताखोर जानते हो, पानी समुद्र में जो अंदर घुसता है, ओके, समुद्र में जो जाता है टैंक लेके पीछे, देखे हो गोताखोर, बहुत सारी मूवी में दिखाया गया, ओके। तो गोताखोर जो सब, जो समुद्र में जाता है, अंदर जाता है पानी के अंदर, तो पीछे अपने पीछे ऑक्सीजन का एक टैंक लेके जाता है, ठीक है, देखे को नहीं देखा, ऑक्सीजन का टैंक लगाया था, मुंह में लगाया रहता है। तो ऑक्सीजन के टैंक को ब्रीदिंग टैंक कहते हैं। उस ऑक्सीजन टैंक में ऑक्सीजन गैस भी होता है, नाइट्रोजन गैस भी होता है, हीलियम गैस डाला जाता है। आप कहोगे सर क्यों, तो सुनो अच्छा से मेरी बात सुनो अच्छा से, स्कूबा डाइवर ध्यान देना, अच्छा सुनना, बहुत इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूँ मैं, ओके। कि जो टैंक होता है उसके पीछे, उसके पीछे जो टैंक होता है कोई आदमी के पीछे, उस टैंक में ऑक्सीजन गैस है, नाइट्रोजन गैस है, मान लो सिर्फ ऑक्सीजन गैस लिया जाता है, नाइट्रोजन गैस। मेरी बात सुनो, मैंने बताया आप लोगों को, जैसे ही देखो गौर से देखो, समुद्र में जैसे नीचे जाएगा, समुद्र में नीचे गया, ठीक है, ऊपर था तो ऊपर प्रेशर कम था, समुद्र में जैसे नीचे जाएगा, जैसे जैसे नीचे जाता जाएगा वो आदमी, उस पर प्रेशर ज़्यादा लगेगा, जैसे जैसे नीचे जाते जाओगे प्रेशर ज़्यादा लगेगा, उप-, उसको पानी ऊपर धकेलना चाहेगा, ऊपर धकेलना चाहेगा, तो प्रेशर अंदर बढ़ता जाएगा, तो पानी में प्रेशर बढ़ता है, ठीक है। तो अंदर में जैसे जैसे लेवल अंदर ज़्यादा जाता जाएगा, जैसे मान लो यहाँ पर प्रेशर कुछ था, यहाँ पर कुछ और था, यहाँ पर उससे ज़्यादा हो जाएगा, यहाँ पर कुछ और हो जाएगा, जितना गहराई में जाएगा प्रेशर उतना ज़्यादा बढ़ेगा, ओके। तो प्रेशर बढ़ेगा तो solubility भी बढ़ेगी, क्या कि हम, हम लोगों ने पढ़ा है अभी ये हेनरी लॉ कि प्रेशर बढ़ने से solubility बढ़ती है। तो पानी के, समुद्र के अंदर जितनी गहराई में वो जाएगा solubility बढ़ती जाएगी। अब solubility क्या होगा कि जितना उसको ऑक्सीजन चाहिए उससे ज़्यादा ऑक्सीजन उसके शरीर में चल, जा, जाना शुरू करेगा, ओके। माने उसके शरीर में आदमी, जो आदमी सम-, समुद्र के अंदर गया है तो गहराई में जाने की वजह से प्रेशर बढ़ जाएगा, वहाँ पे पानी का प्रेशर भी लगेगा, ऊपर से भी प्रेशर है, पानी का भी प्रेशर है। प्रेशर बढ़ने से क्या होगा, जितना उसको ऑक्सीजन चाहिए था उससे ज़्यादा ऑक्सीजन उसके शरीर में चला जाएगा, उससे ज़्यादा। क्यों? क्योंकि प्रेशर बढ़ गया, प्रेशर बढ़ेगा solubility बढ़ जाएगी। तो उसके शरीर में ऑक्सीजन और नाइट्रोजन ज़्यादा घुल गया, ऑक्सीजन गैस भी और नाइट्रोजन गैस भी ज़्यादा शरीर में घुल गया। अब जैसे ही ऑक्सीजन गैस और नाइट्रोजन गैस पूरा घुल गया तो तुम कहोगे सर अच्छी बात है, ज़्यादा ऑक्सीजन मिल गया, तो ज़्यादा जब ऑक्सीजन मिला तो खुशी वाली बात है, उसको सांस लेने में दिक्कत नहीं होगा। तो चलो तुम्हारी बात सही है, सही बोल रहे हो, जब ज़्यादा गहराई में गया तो ज़्यादा ऑक्सीजन घुल गया, तो ज़्यादा ऑक्सीजन उसको मिल गया, तो खुशी वाली बात है क्योंकि उसके लिए अच्छा है। लेकिन आप सुनो अच्छा से, अगर वही बंदा जब ऊपर जाना शुरू करेगा, फिर वापस समुद्र से नीचे से निकलना ऊपर जाना शुरू करेगा, बाहर आना, आना चाहेगा, तो जब बाहर आएगा तो प्रेशर घटेगा कि नहीं घटेगा? प्रेशर घटेगा। जब प्रेशर घटेगा तो solubility घटेगी, ओके, तो उसमें से ऑक्सीजन गैस और नाइट्रोजन गैस उसके शरीर में जो जमा हुआ था वो निक-, उल्टा निकलना शुरू होगा और बहुत तेज़ी से निकलेगा, यानी कि उसके अंदर बुलबुला बन जाएगा। नाइट्रोजन गैस के बड़े बड़े बुलबुला बनेंगे, बबल बनेंगे, ओके। अब जब बुलबुला बनेगा ना तो शरीर के अंदर सोचो कि शरीर के अंदर तुम ऑक्सीजन तुम्हारे अंदर जा रहा है, अब जिस रेट से जा रहा था, ओके, उसी रेट से निकले तो अच्छी बात है। जितने, जितने स्पीड से जा रहा था अंदर में, जब हम लोग, हम लोग सांस लेते हैं तो ऑक्सीजन लेते हैं फिर छोड़ते भी हैं तो दिक्कत नहीं है। लेकिन हमको अगर छोड़ कहा जाए कि एकदम मान लो कि बहुत तेज़ी से सांस लें और छोड़े बहुत बहुत स्लो स्लो सांस लें और छोड़े बहुत तेज़ी से, ये तो पॉसिबल नहीं है। समझ रहे हो क्या बोल रहे हैं हम? तो जो समुद्र में वो गया तो समुद्र में गहराई में प्रेशर बढ़ने से उसके शरीर में ऑक्सीजन ज़्यादा घुल गया, नाइट्रोजन गैस ज़्यादा घुल गया। लेकिन जैसे वो समुद्र की गहराई से ऊपर आना चाहेगा तो ऊपर आने के टाइम में उसका प्रेशर बहुत तेज़ी से घटेगा। जब प्रेशर घटेगा तो solubility भी घटेगा, तो जो ऑक्सीजन शरीर के अंदर था तो शरीर के अंदर से ऑक्सीजन निकलना, नाइट्रोजन गैस और ऑक्सीजन गैस निकलना शुरू हो जाएगा। तो नाइट्रोजन के बड़े बड़े बुलबुले बनने शुरू होंगे शरीर में, और शरीर के अंदर जब नाइट्रोजन के बुलबुले बनने शुरू होंगे तो वो बहुत ही पेनफुल होगा, बहुत दर्द भरा होगा, बहुत दर्द होगा उसको। शरीर के अंदर जब भी क्या बोलते हैं नस, नस के अंदर जब ऑक्सीजन गैस का बुलबुला बनेगा, नाइट्रोजन गैस का, नाइट्रोजन गैस का बुलबुला बनेगा, नाइट्रोजन गैस का, ओके, तो वो बुलबुला जब शरीर के बाहर निकलना शुरू करेगा, क्योंकि ऑक्सीजन की solubility कम हो जाएगी उस प्रेशर घटने से, तो वो बहुत दर्द होगा। उस, उस बीमारी को, उस, उस इवेंट, उस कंडीशन को बोलते हैं बेंड्स। बेंड्स मैंने लिख दिया है यहाँ पे, बेंड्स, ओके, क्या बोलते हैं उसको? बेंड्स, याद रखोगे, क्या बोलते हैं उसको? बेंड्स, ठीक है। तो बेंड्स से बचने के लिए हम लोग क्या करते हैं, अब उसमें क्या करते हैं कि नाइट्रोजन गैस है, ऑक्सीजन गैस था टैंक में, अब नाइट्रोजन गैस है टैंक, टैंक में, तो हम लोग का क्या करना है, क्योंकि जब नीचे से ऊपर से नीचे आ रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, जब माने समुद्र में गहराई में जा रहे हैं तो ज़्यादा ऑक्सीजन घुल रहा है तो अच्छी बात है, वो टेंशन नहीं है, क्योंकि ज़्यादा ऑक्सीजन मिल रहा है तो हम लोगों को सांस लेने में दिक्कत नहीं होगी। लेकिन जैसे ही हम लोग समुद्र की गहराई से ऊपर आना चाहते हैं तो solubility उसकी क्या हो जाती है, घट जाती है, क्योंकि प्रेशर घटता है। प्रेशर अचानक जब घटता है तो बहुत जल्दी उसका जो है solubility घटने लगता है। हमारे शरीर में ऑक्सीजन के बुलबुले, नाइट्रोजन गैस के बुलबुले बनने शुरू हो जाते हैं। और नाइट्रोजन गैस के बुलबुले जो बनते हैं तो हमारे शरीर के जो शरीर में नस है, नस सबके जो, जो ये हैं, जो उसके होल हैं, उसको ब्लॉक कर देते हैं, वो छेद को बंद कर देते हैं, तो बहुत दर्द होता है, बहुत दर्द होता है। तो उस कंडीशन को होते हैं बेंड्स। क्या बोलते हैं? तो हम क्या चाहेंगे, हम लोग क्या चाहेंगे, बेंड, बेंड से बचना है तो टैंक में कुछ कुछ, टैंक में कुछ ना कुछ मिलाना पड़ेगा, कोई ना कोई गैस। ऐसा गैस टैंक में हम लोग डालेंगे जिसकी solubility कम हो, क्योंकि जब जैसे नीचे, ध्यान देना अच्छा से, जिसकी solubility कम होगी तो ताकि हम लोगों को कोई दिक्कत नहीं हो। ओके, मान लो ऑक्सीजन की solubility ज़्यादा है, ओके, नाइट्रोजन की solubility ज़्यादा है, तो वो जैसे नीचे से ऊपर गया तो solubility घटा, तो solubility प्रेशर घटा, तो solubility में कि नीचे से ऊपर से नीचे आए तो ज़्यादा शरीर में ऑक्सीजन घुल गया, ज़्यादा ऑक्सीजन घुल गया क्योंकि प्रेशर ज़्यादा था। जैसे ही हम लोग समुद्र में गए तो अगर हम ऐसा करें, कुछ ऐसा कुछ प्रोसेस कर दें ताकि हम जब जैसे ही समुद्र के अंदर गहराई में जाएं तो नाइट्रोजन का अमाउंट और ऑक्सीजन का अमाउंट हमारे शरीर में कम घुले, इतना घुले कि जितना ज़रूरत हो, ठीक है, ताकि हमको दिक्कत ना हो, ज़्यादा ना घुले। जैसे कि उस टाइम में मैंने बोला कि बहुत ज़्यादा घुल गया तो फिर नीचे से जैसे ऊपर ऊपर जाएगा आदमी तो उसको बहुत दिक्कत होगा, बुलबुला बनेगा उसके शरीर में, ओके, नाइट्रोजन गैस का तो बहुत दर्द होगा।
तो हम चाहेंगे कि ज़्यादा ऑक्सीजन गैस हमारे शरीर में नहीं घुले, तो हम लोग चाहते हैं कि उसमें एक ऐसा गैस डाला जाए जिसका, ओके, जिसकी solubility कम हो। तो हीलियम गैस की solubility कम होती है, तो जो ब्रीदिंग टैंक होता है, सांस लेने वाला जो, जो टैंक होता है, सांस लेने वाला जो टैंक डब्बा होता है, उस टैंक में हीलियम गैस का मिक्सचर डाल दिया जाता है। यानी कि नाइट्रोजन गैस तो है ही है उसके अंदर, ऑक्सीजन गैस तो है ही है, हीलियम गैस डाल दिया जाता है क्योंकि हीलियम गैस की solubility कम है, ओके, ताकि बेंड से बचा जा सके। बेंड, बेंड जो दर्द जो होता है, जब बुलबुला बनता है नाइट्रोजन गैस का, जैसे नीचे से ऊपर आते हैं तो, ठीक है, तो उससे बेंड से बचने के लिए हम लोग क्या करते हैं, हीलियम गैस डाल देते हैं, ताकि हीलियम, चूंकि हीलियम गैस की solubility कम है। तो एग्जाम में बोलेगा कि स्कूबा डाइवर क्या चीज़ इस्तेमाल करता है, स्कूबा डाइवर जो ब्रीदिंग टैंक इस्तेमाल करता है, ब्रीदिंग गैस सांस लेने वाला जो टैंक है, उसमें कौन गैस इस्तेमाल करता है, नाइट्रोजन गैस और ऑक्सीजन गैस और हीलियम गैस का मिक्सचर होता है। हीलियम गैस क्यों डाला जाता है, क्योंकि हीलियम गैस की solubility कम होती है। क्यों solubility कम, solubility कम है, क्यों डाला गया है solubility, कम solubility वाला गैस, इसलिए कि solubility कम रहेगी तो कम गैस हमारे शरीर में सॉल्युबल होगा, तो जैसे हम नीचे से ऊपर जाएंगे तो ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगा, क्या कम ऑक्सीजन गैस हमारे शरीर में गया है, कम नाइट्रोजन गैस हमारे शरीर में गया है, तो जब कम ऑक्सीजन कम नाइट्रोजन गैस हमारे शरीर में डिसॉल्व है तो नीचे से ऊपर जब जाएंगे तो प्रेशर घटेगा, तो आसानी से हमको दिक्कत नहीं होगा, बुलबुला नहीं बनेगा, तो हम ये बेंड वाला प्रॉब्लम से बच सकते हैं। समझ में आ गया? बहुत डिटेल से मैंने बताया, उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा, ठीक है। चलो, नहीं समझ में आया तो फिर से वीडियो पॉज करना, रिवाइंड करना और फिर से सुनना, एक एक बात को मैं बता रख, बता रखा हूँ अच्छा से डिटेल से, ठीक है। चलो <clears throat> सॉरी, तो, <clears throat> तो ब्रीदिंग टैंक वाले हीलियम गैस, नाइट्रोजन गैस और ऑक्सीजन गैस तीनों का मिक्सचर इस्तेमाल करते हैं। तो मैंने लिखा scuba divers are use breathing tanks with helium gas to avoid bends, to avoid bends. Bends मतलब वही बीमारी जो मैं बोला, जो दर्द होता है, जो बुलबुले बनते हैं नाइट्रोजन गैस के, ठीक है, एग्जाम में आ चुका है ये। चलो अब एक और बात, जब ऊंचाई पे जाते हैं लोग सब, बहुत सारे ऊंचाई पे जो, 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 जो माउंटेन पे जाते हैं, बड़े बड़े पहाड़ों पे चढ़ते हैं, ओके, तो पहाड़, पहाड़ों पे क्या होता है कि जहाँ हाइट पे जाकर के प्रेशर घट जाता है शरीर, प्रेशर जब घटता है तो प्रेशर घटने से क्या होता है, हमारे शरीर में जो ऑक्सीजन का अमाउंट है घट जाता है। और जैसे ऑक्सीजन का अमाउंट घट गया ना, तो ऑक्सीजन जब कम मिलने लगता है ना, तो आदमी हाँफने लगता है, तो उसमें वीकनेस महसूस होता है, कमजोरी महसूस होता है, और आदमी का दिमाग काम करना बंद हो जाता है। तो उस केस में जो, जो भी आदमी माउंटेनियर होता है, जो माउंटेन पर चढ़ने वाला होता है, उसको हाइट पे चढ़ने पर ऑक्सीजन की कमी होने की वजह से दिमाग काम करना बंद कर देता है, वीकनेस भी आ जाता है, कमजोरी भी आ जाता है। उस बीमारी को बोलते हैं एनोक्सिया। क्या बोलते हैं? एनोक्सिया, ठीक है। तो एनोक्सिया भी उसी एप्लीकेशन ऑफ हेनरी लॉ है, ठीक है। <clears throat> ये याद रखना। हाइट, अल्टीट्यूड मतलब हाइट, ऊंचाई, ठीक है। ऊंचाई पे प्रेशर क्या हो जाता है, घट जाता है। घटने से क्या होता है कि प्रेशर कम होने से ऑक्सीजन हमारे शरीर में कम घुलता है, ऑक्सीजन कम मिलता है तो वीकनेस महसूस होता है, वीकनेस महसूस होता है और दिमाग काम करना बंद कर देता है, मेंटली, मेंटली वीक हो जाता है हम लोग, ठीक है। फिजिकली भी वीक होता है, मेंटली भी वीक होता है। तो उस, उस कंडीशन को होता है एनोक्सिया। तो एनोक्सिया, ओके। चलो समझ में आ गया अच्छा से। इसलिए हम लोग जो भी माउंटेनियर होता है, माउंटेनियर अपने साथ ऑक्सीजन भी लेके जा, जाता है तो उसको दिक्कत नहीं होता है, क्योंकि उसमें ऑक्सीजन ऊपर में कम हो जाता है, ठीक है।
स्कूबा डाइवर वाला बहुत इंपॉर्टेंट था, ये बहुत इंपॉर्टेंट था। तो ये सब आपको हेनरी लॉ का सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट था, ये मैंने बता दिया। इस लेसन का, इस लेक्चर का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक ये स्लाइड है। इस स्लाइड का आप स्क्रीनशॉट ले लो, एक एक पॉइंट को नोट कर लो। मैंने बहुत बेहतरीन तरीके से लिख दिया आप लोगों के लिए, एज इट इज़ याद कर लेना, ठीक है। कोई बात समझ में नहीं आया तो हमसे पूछ लेना, ओके। तो चलो उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को ये लेसन बहुत अच्छा लगा, लगा होगा और आपको समझ में भी आया होगा। अगर अच्छा लगा तो आप लाइक कर दो, एक लाइक तो बनता है, गुरु दक्षिणा देकर जाओ आप लोग, ठीक है। चलो दे दिया होगा आप लोग, चलो ठीक है। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट लेसन में, अ, इस टॉपिक को आगे बढ़ाएंगे। अगला टॉपिक हम लोग का रहेगा वेपर प्रेशर, ओके। अ, तो आप लोग से रिक्वेस्ट है कि जितने लेसन पीछे पहले पढ़ाए गए उसको भी देख लो और इसको भी देख लो, ठीक है। तब तक आप लोग अपना ख्याल रखिए, मिलते हैं नेक्स्ट लेसन में इसी चैनल पे जिसका नाम है Unnati Ehsan, ओके बाय।